हेलो और वेल्कम टू टीवी का पठाका दोस्तों इंडस्टरी के सबसे बड़े प्रोड्यूसर्स में से एक धर्मा प्रोडक्शन के मालिक करन जोहर ने आखिर क्यूं प्रियंका चाहर चौधरी को एक बहुत बड़ा ओफर दिया है और आखिर वो ओफर है किस चीज़ का वेल कई बार वीकेंड के वार को होस्ट करते हुए नजर आ चुके हैं करन जोहर ऐसे में करन जोहर का नाम प्रियंका चाहर चौधरी के साथ लंबे समय से जोड़ा जा रहा है बोला जा रहा है कि प्रियंका को लगातार बॉलिवूट फिल्म के ओफर मिल रहे हैं ऐसे में ए कर्मा प्रोडक्शन भी बहुत चल라고 प्रियंका। लाँच करने वाला है। प्रियंका दर्मा प्रोडक्शन का glowing का अग्ण करने बाद सकती प्र partners अगने किस चीछ का सबसे बड़ांतार और uh और आखिर में के opposition का सब कुछ पूरे विस्तार से दोस्तों आपको बता दे कि सलमान खान और शारुक खान दोनों की ही फेवरिट बन चुकी है अब प्रियंका चाहर चौधरी और अगर इसी वे में देखा जाए तो प्रियंका ऐसे में अब करन की भी खास हो चुकी है वल करन जोहर को प्रियंका की परस्नालिटी ने काफी जादा इंप्रेस किया है जिस तरह से वो बोल्ड अंदाज में रहती है जिस तरह से उनकी खुबसूरती जलगती है और उनके वर्द्स अपनी बातों पर वो अड़ी रहती है करन जोहर अक्सर ये बात बोलते हुए नजर आए है कि प्रियंका तो एक बॉलिवुड एक्ट्रिस मटीडियल है बॉलिवुड में प्रियंका जैसी लड़कियों की जगा खाली है और ऐसे में करन जोहर ने सबसे बड़ा ओफर दिया है खबर सामने है कि सैप अली खान के बेटे इब्राहिम अली खान को करन जोहर जल्धी डर्मा प्रोडक्शन के जरिये लाँच करने वाले हैं और ऐसे में उनके अपोजिट प्रियंका चाहर चौधरी को कास्ट किया जा सकता है सिर्फ इसलिए नहीं कि वो टेलिविजन आक्टर्स हैं बलकि सलमान और शारु की फेवरेट जो हो गई है तो ऐसे में तो अब करन जोहर भी उन्हें लाँच कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि प्रियंका की पॉपिलारिटी का वो फाइदा उठा सके क्योंकि बिग बॉस की अगर वो विनर बनती है तो प्रियंका की पॉपिलारिटी तो सबसे उची होगी और ऐसे में प्रियंका को फिल्म में लॉंच करने से धर्मा प्रोडक्शन का फाइदा ही फाइदा है क्या कहेंगे आप हमें अपने व्यूज कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूले